गुट मॉर्निंग फ्रेंड्स मेरे चनल में आप सब का स्वागत है आज मेरा गुरुबार कबरत का लाश डे है पहले जैसे मैंने चावल के जोटी बनाया इसे कपड़ा भी पेना ये सब मैं आपके साथ पहले सेर कर चेकी हूँ आज मैं आपके साथ क्या प्रसाथ में क्या बनाती हूँ और आज स्विशल क्या बनाया है आपके साथ सेर करने वाली हूँ चलिए चलते हैं किचन में और प्रसाथ बनाते हैं खीर यहां बिठाया है खीर मेरा बन के बहुत हट तक रेडी हो चुका है बनने के लिए थोड़ा बाकी है और ये साइड में मैंने बनाऊंगे एक पीठा जो वो प्रसाथ के लिए ये चावल और कोकनट को पीषके में रखी थी और इधर भी वही नार्योल और चिनी का एक तयार किया है एक प्रसाथ खीरी मेरा बन चुकी है थोड़ा सा उसको चला लेते हैं फिर उसको निकाल के फिर पीठा बनाएंगे यहां मैं थोड़ा आपको सिरियस लग रही हूँ क्योंकि प्रसाथ बनाते बक्त बात नहीं करते और ध्यान भी धरुदर नहीं रहता तो इसलिए मैं आपको इस प्रकर का सिरियस नजर आ रही हूँ खिर मेरा बन चुका है अब चलिए जो पिठा बनाएंगे हमारा यहां उसको चितव पिठा बोलते हैं जो यहां से हैं जो उनको पता चलेगा जो बाहर से हैं उनको इतना चितव पिठा क्या है पता नहीं चलेगा यह प्रकर का राइस पैंकेक है चावल और थोड़ा सा नारियल को लेके पिस्ट के रात भर रख दिये थे रबी उसको ISKU ये है नारिल जिसको हमने थोड़ा सा फ्राय करके उसमें चीनी इलाची पाँडर डालके उसको एक ड्राय जैसा प्रसा जैसा बना लिए है उपर उसको थोड़ा stuffing जैसा दे देंगे इसका खास्योत यह है उसमें हम इसको दो चमच पानी डालेंगे इसे और उसको पल्टेंगे नहीं इसी में ही वह पकेगा पांच-छे मिनिट के बाद हम उसको निकाल के देख लेते हैं यह पक चुकी है हमारा बनके रेडी हो गया एक और एक बना लेते हैं सेम प्रोसेस में तोड़ा सा उसमें खी डालते हैं सेम प्रोसेस में उपर से वह नारियल और चिनिका पाग डालते हैं ढ़क लेते हैं थोड़ा सा पानी ची डख देते हैं और छे-सात मिनिट वेट करते हैं ये भी हमारा बनके रेडी हो गया है मतलब हमारा जो आज में जो प्रसाद में दो देंगी वो मेरा बन गया खीर और ये चिताव पिठा और भी तो बहुत कुछ बनता है मगर मैं इतना बनाया है अर मैं प्रसाद भी लगा चुकी हुँ अब ये आपके साथ थोड़ा सा वो भी शेर कर देती हुँ देखिए प्रसाद में कुछी प्रसाद में तुलसी का पता डाला और कुछी में मैंने फूल डाला तुलसी का पता हिया भगवान विष्णू का फटो है और यहां बालगोपल है और उनके लिए जो प्रसाद बनता है उसमें हम तुलसी डालके उनको प्रसाद अड़ाते हैं और यहां माता के लिए जो प्रसाद रखिये उसमें मैंने फोल दिया है बालगोपल के लिए श्रीफ खीर प्रसाद के रूप में दी हूँ, इसे दिया जाता है क्योंकि यह वो छोटे बच्चे हैं, वो यह सब खा नहीं सकते हैं चुबा के, इसलिए ऐसे मान्यता हैं, इसलिए उनको श्रीफ मेंने खीर दिया है